हेलो अरिवन, वेलकम बैक टू अनलाइन स्टाडियोन आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत ही महत्पून टॉपिक के बारे में जो कि एक्जांस में नया नये टॉपिक आया हुआ था क्योंकि पिछली बार आपने क्वेसन देखा हुआ कि निमलिखित में से कौन से प्रधान मंतरी किसी राज्य के मुखे मंतरी नहीं थे तो वहाँ पे आपको चार वेक्ती के नाम यानि चार प्रधान मंतरी के नाम देखनी को मिलता था और उसमें से आपको बताना था कि क्या साही आंसर होगा तो अगर आपको ये topic clear होता कि कौन-कौन से मुखे मंतरी थें जो की आगे चल करके प्रदाहान मंतरी बने तब जाकर कि ये questions आप असानी से deal कर सकते थे तो उसी को देखते हुए ये मैं second video बना रहा हूँ इस topic पर क्योंकि इससे पहले वाले पिछली बारे मैंने ये video बनाया हुआ था इस topic पर लेकिन एक बर फिट से अप लोगों के demand के उपर तो चलिए फिलाल आज इस video में हम लोग अपने समझ लिया किस तरह के questions आप से पूछा जाएगा कि निमली खित में से कौन से प्रदाहान मंतरी थे जो किसी राज्य के मुख्यमंतरी नहीं थे या फिर निमली कित में से कौन है जो कि कभी किसी राज्य के मुख्यमंतरी रह किसी तरह से घुमा करके पूछा जा सकता है तो हम आज इस वीडियो में अच्छे तरीके से इस टॉपिक को कवर करें तो यहां पर टॉपिक का नाम आप देख सकते हैं कि मुख्य मंत्री जो प्रधान मंत्री बने यानि टोटल अगर हम बात करें तो कुल 6 मुख्य मंत्री हु हुए है टोटल कितने 6 अब ओच है कौन-कौन से तो मुख्य मंत्री थे जो आगे चलके प्रधार मंत्री बने हुए ठीक है किलियर है सब कुछ चलिए अब यहां पर बात करते हैं कि मुख्य देशाई जो आप प्रधार मंत्री देख रहे हैं वो पहले किस किस राज्य के मुख्य मंत्री रहा हुआ करते थे तो सबसे पहले सुरू करते हैं मुरारजी देशाई से यह बॉंबे स्टेट देखे बॉंबे स्टेट में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 52 से 56 तक यह वहां के मुख्य मंत्री थे और आपको पता है कि 1960 में जाकर के महराष् रात बना जब बॉंबे स्टेट अलग हुआ तो उस वक्त हम इसे बॉंबे स्टेट ही कहते थे तो बावन से लेकर के 56 तक वहां के यह सी एम थे बाद में चल करके 1977 से 1979 में यह भारत के चौथे प्रधान मंत्री बने और यह भी कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा उम्र में मन किस पार्टी से था तो यह जंता पार्टी से समद रखते थे यह भी याद रखिएगा किलियर सेकेंड पॉइंट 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 चौधरी चरण सिंग देखें यह उत्तर परदेश के दो बार्स यह बन चुके हैं और भारत के बात करें प्रधान मंत्री के करम में तो यह पाँचवा है पाँचवे प्रधान मंत्री है और इनके बाद यानि मुरा रजी दिसाई के बाद जो प्रधान मंत्री बने वो चौधरी चरण सिंग ही थे 1989 से लेकर के 80 तक यह चीज याद रखना है नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है विपी सिंग यानि विश्वनात प्रताप सिंग यहाँ पर याद रखेगा यह भी उत्तर पंदिश के ही मुखे मंत्री हुआ करते थे 1989 से लेकर 90 तक यह भारत के साथवे प्रधान मंत्री के रूप में नोने काम किया हुआ है साथवे प्रधान मंत्री के रूप में नोने काम किया हुआ है तो यहां पर तो कोई दिक्कत नहीं हुआ, तीन विक्तियों के नाम आपने याद रखा, तीन प्रधान मंत्री कौन-कौन थे, जो कि मुखे मंत्री के रूप में कारे कर चुके थे, अब यहां पर हम बात करते हैं, चौथा पॉइंट जो कि PB नरसीमा राउस से देखने को मिल तो चौथे पॉइंट पर हम बात करें, तो यह देखिए, पहले ऐसे प्रधान मंत्री बने हैं, जो कि साउथ इंडिया से निकल करके आए, साउथ इंडिया यह आंद्रपरदेश के मुखे मंत्री के रूप में नोंने कारे किया हुआ, चिफ मनिस्टर थे, कब तो 1971 से 1973 तक और यह भारत के नोवे प्रधान मंत्री के रूप में इन्होंने कारे किया, 1991 से लेकर के 1996 तक इन्होंने अपना पूरा कारे काल दिया, पांच वर्सों तक, 1991 से चानवे तक नोवे प्रधान मंत्री के रूप में पेवी नरसीमा राओ, आंद्रपरदेश के CM पहले थे, यह याद रखना है, और उसके बाद हम देखने को मिलेगा HD देव गौड़ा, HD देव गौड़ा यह एक रहावे प्रधान मंत्री के रूप में कारे करते हैं, और इससे पहले यह करनाटक के CM थे, 94 से लेकर के 94 तक करनाटक के CM, इसके बाद जाकर कि यह प्रधान मंत्री बने, 96 95 से लेकर के 97 तक इन्होंने एक साल तक प्रधान मंत्री के रूप में कारे किया, एक रहावे प्रधान मंत्री थे, ठीक है, दिखिए जितने भी चीज़े आपर बताई जा रही है, उनमें आपको सबसे पहले चीज की याद रखने को किस स्टेट के CM थे, ठीक है, किस स्टे चौधरी चरल सिंग कहा के थे, चौधरी चरल सिंग दो बार उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री के रूप में कारे किया, इसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं, तो हमें बीपी सिंग का नाम देखने को मिलता है, यानि विश्वनाद प्रताप सिंग, जो कि ये भी उत्तर परदेश से समझ रखते हैं, तो उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री के रूप में कारे किया, इसके बाद अगर आगे बढ़ते हैं, तो हमें साउथ इंडिया के परदान मंत्री देखने को मिले, जो कि पीवी नर्जीमा राओ, आंधर परदेश से निकल के आते हैं, उसके परदेश के बाद हम HD देवगोडा को देखें, वो करनाटक से समझ रखते थे, और लास्ट वाले के बारे में तो क्या ही बताऊं, सबी लोगों को बताईए, नरेंद्र मोधी जी, जो की 2014 से अभी तक परदान मंत्री के रूप में कारे थें, और ये गुजरात के चार बार परदान मंत्री के रूप में कारे इन्होंने किया, कितनी बार? चार बार इन्होंने परदान मंत्री के रूप में इन्होंने काम किया, ठीक है? तोड़ा सा ये इंक लिक कर रहा, चले, तो यहाँ पर बता दू कि नरेंद्र मोधी जी, 2001 से लेकर के 14 तक ये गुजरात के मु और हो गया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करिएगा तो आज हम इस वीडियो में जितने भी परियावरण से जुड़े प्रमुख अधिनियां बनाये गए हैं जो एक्जाम्स के पॉइंट अभी उसे इंपॉर्टेंट एक new और fresh topic देखने को मिलता है तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं तो देखिए सबसे पहला जो हमारा questions बनेगा वो है आपका सुगमता अधिनियम सुगमता अधिनियम 1882 में पास हुआ था और इसके according यानि इस कानून के तहत ये बनाये गया कि भूमी में जो भी मिलने वाला जल होगा यानि भूमी से प्राप्थ होने वाला जितने भी प्रकार के जल होंगे उस पर राजसरकार का अधिकार होगा यानि भूमी के जल है वो याद रखना है वहीं important है क्योंकि अब तक लगभाग exams जितने भी पूछे गए questions इसी तरह से पूछे गए तो याद रखना है कि सुगमता अधिनियम 1882 सेकंड पॉइंट है कि भारतिय मतस से पालन अधिनियम 1897 इसमें क्या था भारतिय मतस से पालन अधिनियम 1897 के अंतरगत कि अगर आप मचली पकड़ते हैं तो मचली पकड़ने के लिए किसी भी तरह के प्रदूशन या फिर किसी भी तरह के बिसफोर्ट इस्तमाल नहीं करेंगे यानि जैसे कि बिसफोर्ट के मतलब कि डैनमाइट का इस्तमाल करके आप इस तरह चीज नहीं करेंगे तो भारतिया मतलब से पालन अधिनियम 1897 के according यही बात था ठीक है तो यह चीज़ याल रखना है इसके बाद आता है हमारा next point कि भारतिय वन अधिनियम 1927 यह याद रखेगा important रहेगा भारतिय वन अधिनियम 1927 इसके बाद आता है नदी बोड अधिनियम 1956 यह याद रखना है अगर दो राज्यों के बेच किसी नदी को लेकर के विवाद होता है उसके according राज्य सरकार क्या अधिनियम लगा सकता है क्या तरीके अपना सकता है वो इसके बाद आए गया था नदी बोड अधिनियम 1926 यह चीज़ याद रखना है इंपार्टेंट रहेगा इसके बाद आता है वन ने जीव संद्रक्षन अधिनि तो सबसे ज़ादा ये तीन क्यास वन ने जीव संद्रक्षन अधिनियम और सातिसाथ पर्यावरन संद्रक्षन अधिनियम ये तीन एकदम गाठ बांध लिजे कि हर एक्जाम्स में डेफनेटली इससे डेफनेटली पूछे जाने की चांसिस होती है ठीक है वन ने जीव प्रदुशन वाला तो इसे याद रखेंगे जल प्रदुशन की रोक्ठाम एवं नियंत्रण जो अधिनियाम है 1974 का था 1974 इसके बाद आता है वन संद्रक्षण अधिनियाम 1980 उपर में देखा था वन ने जिव सनरक्षन अधनियम लेकिन यहाँ पे वन सनरक्षन अधनियम है इसके बाद next point है वायू प्रदूशन की रोक्थाम एवम नियंतरण वायू प्रदूशन की रोक्थाम एवम नियंतरण जोगा वो 81 के अंतरगत आएगा जल 74 के अंतरगत यह तीनों याद रखना है अब यहाँ पे आता है हमारा next point कि परियावरंट सनरक्षन अधनियम 1986 वन ने जिव सनरक्षन कहा जाए तो 1972 सिर्फ वन सनरक्षन कहा जाए तो 1980 परियावरंट सनरक्षन अधनियम कहा जाए तो फिर 1986 को ध्यान रखना है ठीक है 1984 इसके बाद आता है biomedical waste biomedical waste प्रबंधन और handling 1998 याद रखना है जो biomedical waste होता है उसको आप किस तरह से निप्टान कर रहे हैं उसका अच्छे से नियम के recording उस waste को आप मतलब कि प्रबंधन कर रहे हैं इसको देखने के लिए देखरे करने के लिए 1998 में ये अधिनियम लाया गया था biomedical waste ठीक है फैंस biomedical waste इसके बाद आता है कि पौधा किसम और क्रिसक अधिकार संडक्षन दिया पौधा किसम और क्रिसक अधिकार जो संडक्षन अधिनियम आया वो 2001 के अंतर गद आया था 2001 ये याद रखेंगे 2001 next point आता है जैविविता धिनियम 2002 जैविविता धिनियम 2002 परतेक वर्स जैविविता धिवस कब मनाते हैं ये अपनी चे कमेंट करके बताइएगा ठीक है जैविविता धिनियम 2002 के अंतर गद मनाया जाता है तो जो मैंने आपको questions पूछा कि परतेक वर्स जै विविता दिवस कब मनाते हैं कमेंट करके बताई है Next point है कि ध्वानी प्रदूशन ध्वानी प्रदूशन विनिमयन और नियंतरण 2002 के अंतरगत जैसे हमने भी देखा जल आता है 74 यानि जल प्रदूशन रुक्थाम जो नियंतरण है वो 1974 के अंतरगत वायू की बात करता है तो 81 और अगर ध्वानी की बात करता है तो फिर 2002 ठीक है 2002 122 अब आता है राश्टिये परियावरण नीती राश्टिये परियावरणनीती आता है 2004 के अंतरगत ध्यां इंपोर्टेंट है कई बार विपर में देखने को मरा भी है इसके बाद है राश्टिये हरित प्राधिकरण जिसको हम लोग NZT के नाम से जानते हैं National Green Tribunal ठीक है जिसके वर्तमान अध्यक्ष है आदर्श कुमार गोयलन तो ये ध्यान रखेगा कि हरित राष्टी हरित प्रादिकरन 2010, 18 अक्टूबर 2010 को इसकी स्थापना कै सकते हैं इसका मुख्या लेनिव देली में अंतर पड़ता हैं ज़्यातर प्रश्ट आप से यहीं पूछेगा किस कि स्थापना कब होई थी NZT 2010 लास्ट है यहाँ पर E कच्रा प्रबंधन और हैंडलिंग E कच्रा जैसे कि एलेक्ट्रोनिक जो वेस्ट होते हैं उनको अम लोग E कच्रा कहेंगे तो इसका अधिनियम आया था 2011 के अंतरगत ठीके 2011 तो यहाँ पर सब है इंपॉर्टेंट है जो भी मैंने लगा रखा आप इन सभी को अच्छे से याद रखिए क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली क्वेसन देखने को मिलेगा तो कल के वीडियो में आपको बता था कि आज हम एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम लोग 2023 के जितने भी महत्पुन पुरसकार है उसको देखने वाले हैं तो आप इसकी पर देख पाएंगे कि मैंने बहुत सारे पुरसकार लिखे हैं और इसके नेक्स स्लाइड में भी इसी टाइप के जो भी महत्पुन पुरसकार है आपके आने वाले एक्जामस के लिए help करेगा जनवरी से लेकर के अब तक जितने भी पुरसकार मिले हैं वो सब कुछ यहां पर आपको देखने को मिल जागा तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहे हैं और अच्छे तर डाउलोड नहीं किये डाउलोड करके चेक कर लीजिए उसमें बहुत सारे चीजे आपको मिल जाएगी जो आपके एक्जामस के लिए help करेगा तो सुरू करते हैं सबसे पहला चीज हमने देखिए यहां पे मेंसन किया है जनवरी से आपको स्टार्ट करते हुए हम लोग सबसे पहला चीज है रास्टिये बाल पुरसकार दोजा तेईस जो है कितने बच्चों को दिया गया यह आपसे पूछा यागा तो 11 बच्चों को दिया गया ध्यान रखेगा रास्टिये बाल पुरसकार 11 बच्चों को दिया गया पतंग राव कदम पुरसकार किसे मिला संग राव कदम पुरसकार, अटल समान पुरसकार किसको मिला है, अटल समान पुरसकार, प्रभु चंद्र मिस्र कहेंगे, प्रभु चंद्र मिस्र को अटल समान पुरसकार से समानित किया गया, प्रवासी भारतिय समान पुरसकार, यह important रहेगा, प्रवासी भारतिय समान पु जो कि नेपाल के हैं, सेंडूक रूइट इनको ये दिया गया, ध्यान रखेगा दियान रखेगा इंप्टन्ट है, अगला है कि अंतरास्थिये मात्रि भासा पुरस्कार किसको मिला अंतराष्टिय मात्री भासा पुरस्कार डॉक्टर महेंद्र मिस्रा जी को दिया गया है अंतराष्टिय मात्री भासा पुरस्कार युनेस्को ने सांती पुरस्कार किसको दिया युनेस्को ने सांती पुरस्कार एंजला मारकल को दिया है जल्दी से कमेंट करके बताए कि युनिसको का मुख्याले कहां पर है कल की वीडियो में आपको बताया गया था जितने पे अंतराष्टी संगठन है उनका मुख्याले वो बताया गया तो आप कमेंट करके बताए कि युनिसको का मुख्याले कहां पर पड़ता है तो फिलाल इस questions में देखा हमने कि उने इसको ने सांती पुरसकार किसको दिया है एंजिला मारकेल संगीत कला निधी पुरसकार किसको मिला है संगीत कला निधी पुरसकार बॉंबे जैसरी जितने भी पुरसकार यहाँ पे हमने मेंसन किया है वो बहुत महत्पूर्ण है, आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं, इसको याद रखने के बाद ही आप जिसको जो भी याद रखने हैं, अगला है कि महाराष्ट भूशन पुरसकार किसको दिया गया, महाराष्ट भूशन पुरसकार अप्पा साहिब धर्माकारी, सभी दोज़ा और यह बंदा है कि वन्हें जीऊ संरक्षन अधिनियम कब है यह कमेंड करिये है अधिनियम से लेटेट परमुख जलवायू और प्रमुख पर्यावरन से लेटेट जो अधिनियम है वो मैंने करा दिया है आप लोग बता आइएगा इसका सही अंसर क्योंगा आगला प्रशने कि सुभास चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरशकार किसको दिया गया य rh lस मिला है उरिसा को दिया गया याद हो तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए सब कुछ हमने अच्छे से देख लिया एक बार फिट से रिपीट कर लेते हैं ताकि आपको एक बार फिट से रिपीट हो जाए तो रिवीजन हो जागा अंत्राश्टिये बाल पुरसकार कितने लोगों को 31 सोरी 11 से पुरसकार किसको मिला सेंडी खुरूइट अगर इस तरह से याद एक बार कर लेते हो तो इसका MCQ जब भी आपके सामने आएगा तो आप आसानी से कर पाएंगे अगर आपके डिमांड रही तो हम MCQ भी आपको करा देंगे ताकि रिवीजन और अच्छे से हो जागा तो 2022 के लिये पुरूशकार किसको मिला है तो फहमिदा अजीम जोकी बंगलादेश से हैं अंतराश्ची मातरी भासा किसको मिला तो डॉक्टर महिंद्र मिश रहे हैं युनेस्को ने सांती पूरूशकार किसको दिया एंजेला मार्केल को दिया है संगीत कलानिधी पुरुस्कार किसको मिला, तो बॉंबे जैसरी को, महरास्ट भूशन पुरुस्कार किसको मिला, अप्पा साहिब धर्माकारी, नाम से लग रहा है माराथी, तो यह याद रहेगा, वन्नेजू संडरक्छन पुरुस्कार आलिया मिर को, ठीक है, आलिया मिर को इसके बाद है सुभास चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरसका तो ये उडिसा राज्य को दिया गया है गुवर्नर अफ दे इयर सक्ति कांदास लास्ट है पदम विभूशन पुरसकार किसको मिला तो मुलायम सिंग या दो ये चीज के लिए हैं अब चलिए इधर बढ़ते हैं लता दीनानात मंगेशकर पुरसकार किसको मिला असा भोसले को सांकी की 2023 का अंतरास्ट ये पुरसकार सी आर राव को दिया गया भारत रतन डॉक्टर अंबेधकर पुरसकार किसको मिला तो उत्तरपर्देश के जो CM है योगी आदित्यनाजी इनको दिया गया ध्यान रखेगा संतावनवा ग्यानपीट पुरुसकार किसको मिला तो संतावनवा ग्यानपीट पुरुसकार दामोदर मौजो को दिया गया दामोदर मौजो यह important भीविया ही रहेगा हिंदी लेखक है अतुल कुमार रोय और इनकी जो उपनियास है चांदपुर की चंदा इसके लिए इनको सहित्य अकाडमी युवा पुरुसकार दिया गया अगला जो सवाल है बहुत अच्छा है कि जर्मन सांती पुरुसका दो जार तीस किसको दिया गया तो सल्मान। रुस्ठी को विवाई रहेगा सल्मान रुस्ठी जो है इनको जर्मन सांती पुरुसका दो यातेईस से नांवाजा गया इकबाल मसी पुरसकार, इकबाल मसी जो है वो ललिता नटराजन, जो हम स्पीडी करनेटफेस आपको करा रहे हैं, उसमें बहुत सारे क्वेशन से सहां से देखने को आपको मिला होगा, बहुत बहले भी मैंने कराया है इलिजाबेथ लांगफोर्ड पुरसकार किसको दिया गया, इलिजाबेथ लांगफोर्ड पुरसकार, रामचंद्र गुहा की जो पुस्तक है, आपको पता ही है कि इनकी जो पुस्तक होती है, काफी पॉपलर होती है, एकजांस में हमें सा, आता रहता है रामचंद्र गुहा क पुस्तक तो इनकी पुस्तक को Elizabeth Longford पुरसकार दिया गया अगला सवाल भी important रहेगा गांधी सांती पुरसकार 2023 किसको मिला ध्यान देजेगा इससे पहले अगर 23 नहीं पूछा या तो 21 वाला भी पूछा जा सकता है कि गांधी सांती पुरसकार 2021 किसको दिया गया था तो गीता सांती पुरसकार 2023 ध्यान दिजेगा 2023 किसको मिला उपर में देखा था साहीत अकाडमी युवा पुरसकार अतुल कुमार जो रोय है उनको मिला था लेकिन साहीत अकाडमी पुरसकार प्रिया ए-स ये दिया है next कि देश का सर्वस्रेश्ट राज्य भूमी समवान किसको मिला देश का सरवस्रेष्ट राज्य भूमी का सामान उडिसा को दिया गया और इधार अपने उडिसा में क्या देखा था सुभास चंदर बोस आपदा प्रबंधन पुरसकार भी उडिसा को ही मिला है काफी लोगों के द्वारा पसंदीदा वर्कप्रेस से चुना गया है अंतराष्टी एनी पुरसकार किसको मिला तो थलपिल प्रदीप इनका संबन किस आईएटी से है हो सकता है कि थलपिल प्रदीप कहा संबन रखते हैं आईएटी मदराष्टी नेक्स्ट ये क्वेसन तो आपको पहले भी पता है कि पुछा जा चुका है जब सेल को मिला था पूछा जा रहा था एक्जामस में आया भी था गोल्डेन पिकॉक परियावरन प्रबंधन पुरसकाद 2023 किसको मिला तो अडानी ट्रांसमिसन जो लिमिटेड है इसको दिया गया गोल्डेन पिकॉक परियावरन प्रबंधन पुरसकाद 2023 तो ये कुछ महत्यपून था अब चलिए बढ़ते हैं इसके नेक्स स्लाइड में और भी जो महत्रपूर्ण है उसको भी हम लोग देख लेते हैं तो देखिए अब हमने आगे के स्लाइड पे आगे हैं और इसमें देखने वाले हैं जो बाकी के महत्रपूर्ण है तो सबसे पहला यहां पे पॉइंट औफ लाइट पूरसकार ब्रेटेन के प्रधार मंत्री का पॉइंट औफ लाइट पूरसकार मुक्ष रोय को दिया गया ध्यान रखेगा, AIFF पुरुस फुटबॉलर अफ दे एर का खिताब किसको मिला, तो लालियान, जुवाला, छांगटे जो हैं, इनको AIFF का पुरुस फुटबॉलर अफ दे एर का खिताब जीता है, दिया गया, कितने बीरता पुरसकारों को मंजूरी मिली है, राष्टपती, जी जो है, इनको मिला है, महरासरकार के द्वारा, उध्योग रत्नपुरसकार का अवर्ड, ठीके, जॉर्ज लेडली पुरसकार किसको मिला, जॉर्ज लेडली पुरसकार जो है, वो हावर्ड विस्वविद्याले का, जॉर्ज लेडली पुरसकार दिया गया, अर्थ सास्त बिजेताओं को 10,000 मासिक पेंसन देने की जो घोषना है वो किस राज सरकार ने की है यानि राज्यों में चितने भी पदम पुरसकार बिजेता रहेंगे उनको हर महिने 10,000 रुपे देने की घोषना की गई है हर्याना के सरकार के दौरा तो ये ध्यान रखेगा हर्याना के सरक के दुरारा, राष्टी स्मार्ट सिटी पुरसकार 2023 किसको मिला, राष्टी समार्ट सिटी पुरसकार का word indoor को दिया गया, indoor ठीके?, बोपाल, सौरी, मर्द पदेश का जो सहर indoor है, उसको दिया गया, ये चीज़ याद रखिए, वाइकुला, रेलिवेस्टेशन को युनिस्को का सांस्कृतिक पुरसकार मिला है वाइकूला रेल्वेस्टेशन को यूनिस्को का सांस्कृतिक पुरसकार दिया गया तो यह जो वाइकूला रेल्वेस्टेशन है वो मुंबई में है मुंबई, ठीक है मुंबई, रेमसे मैग, क्या मैं बोल रहाँ यार, रेमन मैग से से पुरसकार, रेमन मैग से से पुरसकार, 2023 जो है वो चार लोगों को दिया गया, विस्वे में चार लोगों को दिया गया, यानि एसिया का पुरसकार है, तो एसिया में चार लोगों को दिय जाती है तो यह चीज इंपॉर्टेंट रहेगा डॉक्टर रभी कर्नन जो की एक कैंसर विसे सग्या एकलब वे पुरुसकार 2023 की घोशना की गई जिसको मिला है वो पलक सर्मा है एकलब वे पुरुसकार 2023 पलक सर्मा को दिया गया है चले एक बार फिर से देखते है पॉइंट की घोशना की गई है ठीक है माराज सरकार द्वारा उध्योग रतने पुरुसकार रतन टाटा जी को मिला हावड विस्वविद्याले का जोर्ज लेदली पुरुसकार किसको मिला है तो एर्थ सात्री राज चेटी जो है इनको दिया गया है तो ये भी इंपॉर्टेंट रह को यूनिस्को के द्वारा सांस्कृतिक पुरस्कार मिला है मुंबई रेमन मैक्जी से पुरस्कार 23 डॉक्टर रवी कर्नन जो की एक कैंसर विसे सग्गे हैं एक लव्य पुरस्कार 23 पलक सर्मा को दिया गया तो इधार कोई दिक्कत नहीं अब चलिए हम बढ़ते हैं आखरी पॉइंट्स के तरफ निसमें है पहला आताब का लिडिंग फिंटेक प्रस्नालिटी ऑफ दे यर का वर्ड किसको मिला है तो अधीब अहमद एक चीज़ मैं आपको बता दू कि इसमें जितने भी मैंने पुरस्कार लिए हैं वो सबसे महत्पूर्ण है इसके अलावा भी ब और याद रखें उसके बाद आप एकस्टा कुछ भी पढ़िए कोई दिक्कत नहीं है अगलाए कि भारत का सर्वसेश्ट पर्यतन गाउं का पुरस्कार किसको मिलाए तो किरिटेसवर गाउं है इसिको सर्वसेश्ट पर्यतन गाउं का पूरसकार दोर्टाइश में दिया पहला भारत का पहला गाउं जो है किसुए घोसित किया था माना गाउं उतराखन का माना इसको याद है कि राजियुगांदी राष्टिय सद्भावना पुरुस्कार दिया गया अच्छा ये कमेंट करके बता है यह कि सद्भावना दिवस मनाते कब हैं राष्टिय सद्भावना दिवस परते कब मना जाता है किस डीट को मना जाता है आगे हैं दादा साफ आलके पुरसका दोह थेईस वाहिदा रहमान को दिया गया नॉर्मन बॉर्लोग फिल्ड पुरसकार डॉक्टर स्वाति नायक नॉर्मन बॉर्लोग जो थे इनका संबंद किस से था ये आप बताईएगा नॉर्मन जो नॉर्मन बॉर्लोग आप देख रहे हैं इनका संबंद किस देज मतलब किस फिल्ड से था वो आपको बताना है अग माइकल रोशेन को यूरोपियन निबन्ध पुरस्कार अरुंधती रोय को महराश्ट भूशन पुरस्कार किसको मिला है तो महराश्ट भूशन पुरस्कार डॉक्टर दत्तत्रे नारायन को देला है एबेल पुरसकार जिसको गडीत का नोबेल पुरसकार भी माना जाता है एबेल पुरसकार तो ये आपको मिला है लुई लुईस ए कैफरॉली ठीके लुईस ए कैफरॉली बस याद रखिए जो कि अर्चिंटीना से समंद रखते हैं क्या फ्रावली ठीक है एमेल पुरसकार प्रितजर पुरसकार जो कि आर्किटेक्चर के छेतर में दिया था है वास्तुकला के छेतर में दिया था तो प्रितेक्चर जो है वो आपका हो जाता है चिपर फिल्ड ठीक है चिपर फिल्ड मिजोरम में इन दोनों को मिला है उडिशा के साथ साथ लुंगलेई फावर स्टेशन मिजोरम इन दोनों को सन्युक तरूप से सुभाव चंदर बोस आपदा प्रबंधन पुरसका 23 मिला है ठीक है तो देखे फैंस उमीद है कि ये पुरसकार वाली वीडियो आपके लिए हेल तो आप हमारे अप्लेकेशन पे जा सकते हैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्सेन में लिंक दिया गया जल्द से जाएगे और वहाँ पे अपने पसंद के कोर्स को जोईन कर लिजे फिलहाल हम मिलते हैं नेक्ष्ट क्लास में किसी नए वीडियो के साथ थैंक्स वाचिंग तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ अपने निरवाचन आयोग से तो ध्यान दीजेगा निरवाचन आयोग जिसे हम लोग भारतिय चुनाव आयोग के रूप में भी जानते हैं निरवाचन आयोग कह सकते हैं या फिर भारतिय चुनाव आयोग के रूप में इसे जाना जाता है अगर हम बात करें कि यह किस परकार का निकाय है तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि यह एक परकार का समिधानिक निकाय है समिधानिक निकाय मतलब यह होता है कि वो पहले एक अधिनियम के द्वारा उसको समिधानिक दर्जा दिया गया जो कि उसके समिधान में कहीं ना कि उसका चर्चा मिलता है तो समिधान में चर्चा मिलने का मतलब यह हुआ कि कहीं ना कहीं समिधान में उससे related कोई article भी होगा तब उसे हम कहते हैं समिधानिक आयोग, तो समिधानिक आयोग है, यानि इसका आर्टिकल आप देख सकते हैं, समिधान के भाग 15 में अनुछे 324 से 329 के तहत आप पढ़ेंगे, तो भारतिय चुनाव आयोग या फिर निर्वाचन आयोग से लेटेर सारी जनकारी मिल जाएगे तो फिलहाल हम किसी और वीडियो में उसके बारे में डिसकस करेंगे, लेकिन यहाँ पर बस ये आपको जानना है कि दिर्वाचन आयोग का संबंध किस अनुछेद के अंतरगत आता है, तो 324 से 329 के अंतरगत आता है, ठीके, अब इसके बात करते हैं किसका गठन कब हुआ, तो इसका गठन 25 जनवरी 1950 को, 25 जनवरी 1950 को भारती चुनावायोग या फिर निर्वाचन आयोग का गठन हुआ, और साथे साथ 25 जनवरी को इसी के, इसी लिए, यानि परतेक वर्स, जाग रूपता फैलानी के लिए मतदान दिवस, रास्टे मतदान दिवस के रूप में भ आपको याद रखना है, ठीक है, इसके बाद अगर बात करें कि इसके अंतरगत एक मुखे चुनावायोग्त होते हैं, और दो अन्य चुनावायोग्त होते हैं, एक मुखे चुनावायोग्त और दो अन्य चुनावायोग्त होते हैं, मुखे चुनावायोग्त का जो कारिका का कितने वर्सका होता है ठीक है अब यहां पर हम बात करते हैं इनकी न्यूक्ती कौन करते हैं जो मुख्य चुनावायुक्त होते हैं या फिर अन्य चुनावायुक्त होते हैं इनकी न्यूक्ती रास्टपती के द्वरा की जाती है तो यह पॉइंट याद रखना है अगर हम बात करें कि पहले मुख्य चुनावायुक्त कौन थे यानि जब ये गठन हुआ उस वक्त पहले मुख्य चुनावायुक्त कौन थे निर्वाचन आयोग के पहले मुख्य चुनावायुक्त सुकुमार सिन थे और ये भीवयाई प्रस्टन है क्योंकि हमेशा रिपीट होता रह तो सुकुमारसिन और अगर महिला में बात करें कि महिला कौण थी थी तो रामादेवी पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी तो रामादेवी थी ये चीज याद रखना है वीडीο आपको अच्छा लगे तो हमने आपको कराया और important भी है क्योंकि इसे related प्रश्ण पूछे जाते रहते हैं अब हम बात करते हैं आपे योजना आयोग के बारे में ध्यान दीजे योजना आयोग अपने आप में एक बहुत important ये हो जाता है आयोग क्योंकि इसे related पहले भी बहुत सारे प्रश्ण पूछे जाते थे और जब से इसमें changing हुआ यानि योजना आयोग के स्थान पर जब नीती आयोग आया तो नीती आयोग से related भी कई सारे सवाल एक्जामस में देखने को मिलते रहते हैं तो सबसे पहले हम योजना आयोग की बात करें तो योजना आयोग का गठन हुआ था 15 मार्च 1950 क किन्द्री मंटरी मंडल के दवारा पारित प्रस्ताओं को स्विकार करके यानि कि इसका गठन किस तरह से हुआ था questions हमेs आपको देखने को मिलेगा कि इसका अगठन किन्द्री मंदल दवारा पारित प्रस्ताओं के दवारा किया था 15 मार्च 1950 को ठीक है लेकिन 2014 में National Institution for Transforming India ये full form भी repeat होते रहता है एक्जांस में कभी-कभी क्या होता है कि इसमें पूछ ले जाया कि NITI जो नीति आयोग है इसमें T का मतलब क्या है I का मतलब क्या है तो फूरा full form आपको होना चाहिए याद National Institution for Transforming India इसके जो अध्यक्ष होते हैं ये से अगर योजनायोग के अध्यक्ष की बात करें तो भी परधानमंत्र ही होते हैं और नीति आयोग की बात करें तो वो भी उसके अध्यक्ष परधानमंत्र ही होते हैं ये चीज आपको याद रखना है साथी साथ अगर हम बात करें नीतियायोग तो नीतियायोग के वर्तमान में जो अध्यक्ष है तो वो तो नरेंद्रमोधी होंगे क्योंकि प्रधान मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं लेकिन अगर उपाध्यक्ष की बाद करें, कौन इसके Vice President है, Vice President ही कह सकते हैं, उपाध्यक्ष, तो वो हो जाते हैं आपके, सुमन बैरिंग, ठीक है सुमन बैरिंग, और अगर आपसे CEO पूछ ले कि वर्तमान में नीतियों के CEO कौन है, तो VBR Subramanian, VBR Subramanian यह आपको याद रखना है, तो योजन आयोग, या फिर नीती आयोग से कुछ भी पूछा जाए, तो आप असानी से बता सकते हैं, और साथे साथ यह भी याद रखेगा, योजन आयोग एक गैर समिधानिक निका है, गैर समिधानिक का मतलब कि समिधान में इसका कोई जिक्र नहीं है, कोहीं भी कोई उलेक नहीं, इसलिए हम लोग इसको गैर समिधानिक कहेंगे किलियर है, दोनों आपका किलियर आयोग हो गया, अब चलिए बात करते हैं, संगलोग सेवाइओग कल मैंने संगलोग सेवा आयोग को 1950 बताया था काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि ये गलत है देखे गलत नहीं था और सही भी हम नहीं थे मतलब कहने का ताथ पर ये हुआ कि यहाँ पे जो बताया गया था आपको उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको कुछ पॉइंट्स बताया गया था जिस वज़स से आपने कमेंट करना स्टार्ट किया था कि ये गलत है बट गलत नहीं था ध्यान दीजे मैं आपको आज किलियर कर देता हूँ कि स्थापना जब इसका हुआ था आपने बिल्कुल सही कहा था कि अक्टूबर 1926 में हुआ था इसकी स्थापना लेकिन सिर्फ और सिफ 1926 ही नहीं था इसके बारे में आपको बहुत सारी जीज़े जानी है जब इसका अस्थापना हुआ तो उसे लोक सेवायोग के रूप में अस्थापना किया गया था जबकि हमने आपको कल लिखवाय था संघ लोक सेवायोग संघ इसमें एक आप सब्द जो देख रहे हैं वो इसमें included था अगर संघ लगता है तब फिर आपका 1926 कहना गलत होगा तो ध्यान दीजे कि स्थापना अक्टोबर 1926 में लोक सेवायोग के रूप में हुआ था लेकिन भारत सरकार अधिनियम 1935 के दोरा संघ ही लोक सेवायोग के रूप में इसका पुनर गठन किया गया बाद में चल करके सौतंता के बाद इसको संग लोग सेवा आयोग के रूप में नाम दिया गया यानि सौतंता के बाद यानि 1950 में जब जाकर के ये समिधानिक दरजा इसे प्राप्त हुआ था 26 जनवरी 1950 को उस वक्त इसे संग लोग सेवा आयोग के रूप में जाना जाने लगा और यही मैंने कल आपको बताय था कि संग लोग सेवा आयोग के स्थापना 1950 तो बस ध्यान रखे कि इसमें बहुत साइच चीजे थी जो कि कल आपको वीडियो में नहीं बताए गए थी और मैंने आपको बोला भी था किसका जब नेक्स्ट हम पार्ट लाएंगे डेटेल्स में आपको बताएंगे तो वहाँ पे हर आयोग के बारे में डेटेल में बात करेंगे तो आज हम इस यही आपको क्लियर कर दें इस संग लोग सेवायोग कहा जाएं तो 26 जनवरी 1950 को समिधानिक दरजा पराप्त हुआ और इसी किस थापना की रूप में जानते हैं अगर लोग सेवायोग किस थापना पूछा जाता तब हम वहाँ पे अक्टोबर 1926 कह सकते थे जैसा कि यहाँ पे मैंसन किया गया अब बात करते हैं कि जब इसे समिधानिक दरजा दिया गया तो कहीं न कहीं समिधान में इसका उलेख होगा तो समिधान की बात करें तो अनुछेद 315-323 के अंतरगत संग लोग सेवायोग के बारे में पूरे विस्तार से चर्चा की गई है संग लोग सेवायोग के बारे में 315-323 के अंतरगत राइ्ट, और 324 से 329 तक भारती चुनावायोग या फिर निर्वाचन आयोग के बारे में देखने को मिलता है कारेकल की बात करें तो इसके सदस्यों का कारेकल जो होता है यानि इसके जो अध्यक्ष होते हैं इसका कारेकल 6 वर्ष 6 साल या फिर 65 वर्ष जो भी पहले पूरा होता है उसका कारिकल समाप्त माना जाता है तो 6 साल या फिर 65 वर्ष ये याद रखेंगे वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं वो मनोद सोनी है ये याद रखेंगे अच्छा यहाँ पर मैंने क्वेसंस आप से पूछना चाहता था बताए कि वर्तमान में मुखे निर्वाचन आयोगत निमली खित निमली खित नहीं कहूँगा मुखे निर्वाचन आयोगत वर्तमान में कौन है हम नीचे कमेंड करके बताएंगे और वर्तमान में जो UPSC के अध्यक्ष हैं वो है मनोद सोनी और यगर हम बात करें कि पहली महिला अध्यक्ष कौन थी तो रोज मिलियन बैथ्योग यह सब चीजे आपको लुसेंट में भी पढ़े होंगे याद होगा तो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है अब चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे के स्लाइड पे और आगे के जो भी आयोग है उनके बारे में डिसकस करते हैं अब हम यहां पर बात करते हैं वीतायोग के बारे में तो वीतायोग से related कई सारे सवाल एक्जांस में देखने को मिलते हैं डारेक्ट पूझाते हैं और कई बार हमने आपको बताया भी है देखें वीतायोग का सबसे जो main उदेश से है main purpose क्या होता है तो संग और राजयोग के बीच या फिर राजय राजय के बीच वीतिय संसाधनों के वितरण के तरीकों के बारे में समंध के बारे में अनुसंसाई करना चर्चा करना ये इसका main purpose होता है संग और राजयोग के बीच या फिर राजयो राजयोग के बीच संसाधनों के विवरण के बारे में बताना होता है इसका जो गठन किया गाता यानि प्रतम वीतायोग का गठन 1951 में 22 नममबर 1951 को पहला वीतायोग का गठन किया गया था ये आपको याद रखने राश्ठपती के दौरे इसका गठन किया जाता है परतेक 5 वर्स के लिए इसका गठन होता है यानि पहला वीतायोग 1951 में गठन किया गया था और अगर वर्तमान के बाद के तो 15 वीतायोग चल रहा है तो 15 वीतायोग के जो अध्यक्ष वो कौन है तो यहाँ पर मैंने लिख रहा है नंद की सोर सिंग एनके सिंग यहाँ पर ध वर्णन किया गया और इसका गठन परतेक 5 वर्स के लिए राश्टपती के दूर रखिया जाता है जिसमें एक अध्यक्ष एक अध्यक्ष के अलावा चार अन्य सदस्य होते हैं अध्यक्ष की बात करते हैं तो अध्यक्ष वर्तमान में जो परतेक 5 वर्स के लिए होते हैं तो पंद्रहवे जो अध्यक्ष है, एनकेसिंग है, और चार अन जो सदस होते हैं, इसमें भी दो बाठ होते हैं, एक तो दो पुर्ण कालिक सदस होते हैं, ये चीज़ याद रखेगा, हो सकते हैं, आप से इसे पुछ जा सकते हैं, कि वीतायोग में कितने अन्सकालिक सदस हो पर बात करते हैं, एक चीज़ और में आता दो, कि पंद्रहवे वीतायोग, एनकेसिंग होंगे, चौधावे अगर पूछ आया, तो भारत के जो पूर्वे गवर्णर थे, वाई भी रेडी, वो थे, वाई भी रेडी, ठीक है, अब यहाँ पर रास्टिये महिला आयोग, ध 1990 के दोरेस का गठन, जो की 31 जनवरी 1992 में किया गया, और रास्टिये महिला आयोग का जो में कारे होता है, भारत में महिलाओं के अधिकारों का प्रतिनित करना, और उनके पक्ष के तरफ मतलब आवाज उठाना होता है, भारत में महिलाओं के अधिकारों का प्रतिनित करना, तीन साल या फिर 65 वर्स जो भी मतलब फ़ले पूराओ और पहली महीला आयोग कौन थी तो पहली महीला आयोग की जो अध्यक्स्ती जयनती पठनायक थी और वर्तमान में बात के तो रेखा सर्मा है ये सबसे important है रेखा सर्मा अक्षर पूछा जाता रहता है अब यहाँ पर बात करते हैं केंद्रिय सतरकता आयोग जिसकों लोग सौट में CVC के रूपे पे जानते हैं यानि Central Vigilance Commission Central Vigilance Commission जिसकी स्थापना फरवरी 1964 में किया गया था फरवरी 1964 में और कौन सी समीती के दोरा तो संथानम समीती के दोरा किया गया था संथानम समीती जो है जिसे भरष्ट चार रोकने से समंधित सुझाओ देने के लिए इस समीती का गठन किया गया संथानम समीति और इसी समीति के सुझाव पर केंदरिये सतरकता आयोग सेंट्रल विजलेंस कमिशन का गठन किया गया फरवरी 1964 में डीट याद रखना है इसमें एक अध्यक्ष होते हैं और इसके दो अन्य सतरकता आयोगत होते हैं इसके न्यूक्ति जो होती हैं राश्टपत आयोग थे कौन थे तो नितूर स्री निवासन राओ अब आपके लिए छोटा सा क्वेसंज है कि वर्तमान में किंदरिये सतरकता आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है आपके नीचे कमेंट करके बताएंगे अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट स्लाइड तो अब मैं आपको बता दूँ कि अब हमारा जो आखरी आयोग है वो है रास्टिय अनुसूचित जाती और जन जाती आयोग है इसके बारा में थोड़ा सा जानना आपको जरूरी है देखें हुआ क्या कि 55 संसोधन अध्धिनियम जो 1990 था 1990 द्वारा अनुछे 338 में संसोध जन जाती आयोग बना यानि ये एक ही में था दोनों को एक ही में रखा गया था अनुसूचित जाती और जन जाती आयोग था लेकिन नमास्तिवे समिधान संसोधन 2003 के द्वारा 338 में संसोधन फिर से हुआ और दो अलग-अलग आयोग बना दिये गया यानि रास्टिय जन जाती आयोग एक आपका 338 हुआ और एक आपका 338 का एक हुआ जिसे हम लोग 338 को अनुसूचित जाती आयोग के नाम से जाना जाता है सेड्यूल ट्राइब और एक होता आपका सेड्यूल कास्ट सेड्यूल कास्ट आता है आपका 338 के अंतरगत सेड्यूल ट्राइब 338 के एक अंतरगत आता यह चीछ ध्यान रखेगा लेकिन इतना ही नहीं इसके बाद फिर से आपका 102 समिधान संसोधन के द्वारा 2018 में 338 B को एड कर दियागा 338 के संसोधन के साथ क्यानि 338 सिर्फ और सिर्फ SC के लिए 338 A जो होता है वो ST के लिए और 338 के B जो होता है वो OVC के लिए आता है यह चीज़ आपको याद रखना है यह एक्जाम के पॉइंट व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है 65 संसोधन 1999 नवासीवा 2003 और 102 होता है यहां तक कोई दिक्कत नहीं है समिधान संसोधन से लेटेड मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ है प्रॉपर तरीके से आफजा करके उसको देख सकते हैं अब यहां पर बात करते हैं नेक्स्ट हमारा जो आयोग है वो है रास्टिय मानवाधिकार आयोग रास्टिय मानवाधिकार आयोग कि स्थापना 12 अक्टूबर 1993 को की गए थी 12 अक्टूबर 1993 को एक परकार का गैर समिधानिक निका है क्योंकि समिधान में इसका कोई उलेख नहीं है, गय समिधानिक निकाय, अध्यक्ष की बात करें, तो इसके अध्यक्ष जो होते हैं, वो न्यायमूर्थी अरुन कुमार मिस्रा है, देखें इसके हमेशा जो अध्यक्ष होते हैं, वो रिटाइड होते हैं, रिटाइड जो जज होते हैं, सुप्रिम कोट के, उनको ही बनाया जाता है तो न्यायमूर्थी अरुन कुमार मिस्रा और प्रत्थम अध्यक्ष इसके कौन थे तो रंगनाथ मिस्र यह याद रखेगा कारेकल कितना होता है तो तीन वर्स या फिर सत्तर वर्स के आयू तक इसके कारेकल माना जाता है किसका तो राष्टी मानवा अधिका आयोग का ये चीज़ याद रखेगा विशुमानु अधिकार दिवस कब मनाते हैं ये आप नीचे कमेंट करके बताइए कल की वीडियो में आपको वैसे ही बताया था और बहुत सिंपल सा क्वेशन है तो आपको याद होगा अब हमारा आखरी आयोग है किंद्री ये सूचना आयोग जिसे हम लोग CIC के नाम से जानते हैं Central Information Commission केंद्री सूचना आयोग जिसकी स्थापना 2005 के अंतरगत की गई थी इसके वर्तमान जो अध्यक्ष बने है वो हीरालाल सामरिया है करेंट अफेर्स में मैं आपको कराया हुआ था हीरालाल सामरिया नवंबर 2023 में इसके अध वजाहत हभी बुल्ला थे वजाहत हभी बुल्ला इसके प्रथम अध्यक्ष थे और इसी के अंतरगत आता हमारा एक RTI Guide Right to Information जो की हम अभी फिलहाल उसी पोस्ट पर हैं यानि साउथ इस्टन रेलवे का जितना भी RTI होता है वो हम लोग ही करते हैं ये चीज मैं आपको बता सिर्फ और सिर्फ साउथ इस्टन रेलवे का ठीक है अब यहां पर दीखें राइट व इन्फर्मेशन जो है वो आपका पारीत तो हुआ था जून 2005 के अंतरगत लेकिन इसको लागू किया गया था 12 अक्टूबर 2005 को तो ये दो चीज आपको याद रखना इंपोर्टेंट ह हो जाता है लागो कब हुआ पारीत कब हुआ यह दोनों अगला अगला चीज़ें पूछे जाते रहते हैं हेलो अरीवन गुड मॉनिंग स्वागत अपजभी का ओनलाइन स्टडियो में तो आध मारे पास है एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि काफी लोग पूछे जाते हैं तो जितने भी गेम्स यहां पर आपको देख रहा है यानि कि फुटबॉल किर्केट पोलो गोल्फ और बेस्बॉल तो यह दस खेल हैं और इन दस खेल के जो प्रमुक सब्दावलिया है वैसे बहुत सारे सब्दावलिया है लेकिन जो चुनिंदा है जो में अब तक देखनी को मिलता रहता है जो आने के लिए एक्सपेक्टेड हम सोथ सकते हैं कि यह पूछा जा सकता है वो मैंने यहां पर नोट डाउन कर रहा है तो सबसे पहले आपको करना यह है कि जितने भी यहां पर आपको दे जा रहे हैं यानि किर्केट में जो जो बता बस यही फरक है बाकी और कुछ जादा फरक नहीं ठीक है तो यहां पर आप ध्यान रखेंगे कि बिलियर्ट के समंद में क्यूँ जो सब्दे वो बार बार रिपीट होता है क्यूँ सब्द के स्खेल से समंद पूछाता है बिलियर्ट केनन याद रखिए और जिगर याद रखिए क्यूँ जिगर और केनन ये तीनों सब्द ब कि लव हो गया, ड्यूस, हाफ वाली और स्मैस ये जो आप चार यहां पर सब्दावली देख रहे हैं वो टेनी से सम्माद दीते हैं इंपोर्टेंट रहेगा इसमें लव और ड्यूस ये पूछा जाता रहता है अब बात करते हम लोग थर्ड पॉइंट जो की बैड्मिंटन बैड्मिंटन में बहुत सारे हैं देखी जैसे की कोट यहां पर भी लव हो जाएगा क्योंकि दोनों में तो स्कोर बोर्ड पे 002 पा सब्सक्राइब देखा क्योंकियेगा है की नहीं तो यहां पर देखें के बैड्मिंटन में कोर्ट लॉओं याद रखेंगे सर्वीश लॉइस इस इसमें भी आता सेल पॉइंट मैच्ट पॉयंट सर्विस चैंज सर्विस तो आप बच्पां से कि आते होंगगे वैड्मिं अब फिलहाल तो इसमें कोई ट्रिक नहीं है ट्रिक बैठाने बैठेंगे तो दो वीडियो और बन जाएगा उसमें लेकिन जब बन जागा तो हम आपके साथ डिसकस करूंगा लेकिन फिलहाल आप याद रखे क्योंकि एक्जाम्स में कुछिस करने जाद आपको टॉपिक मिल मस्टर थो सभी को पता ही है कि सत्रंद से होते हैं लेकिन विसव गमबेट चेकमेट ग्रैंड मकश्टर यह सब्सक्तार होता है उसको याद रखेगा फुटबॉल की बात करते तो football में देखी क्या है तो kick तो पता ये सभी को rebound याद रखे penalty पता है baseline defender strike और tie breaker और sweeper ये सब जो सब्द हैं वो बार-बार repeated होने वाले सब्द हैं तो इनको अच्छे से ध्यान रखें खास करके यहाँ पे जो आप देख रहे हैं जैसे के rebound याद रखेगा penalty तो पता होना चाहिए आपको और tie breaker striker striker भी आपने नाम सुना होगा और sweeper ये सब के सब बार-बार rebate होने वाले हैं अब इसके बाद चलते हैं हम लोग hockey पे hockey में देखिए क्या है सबसे अच्छा penalty stroke याद रखे कि stick तो पता ही है कि roll in roll out यानि roll on roll in यह हमेशा पूछा जाता रहता है कि roll on कि scale समझत है roll in कि scale समंझत है बुली याद रखे होंकी से ही है जोनल marking push in और carry यह सब लेकिन roll on roll in इस सब दावली में सबसे महत्पूर रहेगा ठीक है आगी देखते है next हमारा आता है cricket तो cricket में चाइन में चाइन में तो फेमस ही है चाइन में हो क्या पॉपिंग क्रीज होता है क्रीज आपको पता है ना silly point होता है silly point हो क्या third man जैसे third empire होता है pavilion आउट होना cover point hook और बहुत सारे हैं लेकिन इसमें important जो होता है चाइन में बार-बार रिपीट होता है तो चाइन में ध्यान रखिए देखिए एक चीज में आपको दादू कि हाली में current का यह है अभी जस्ट कल लिया परसो का current है उसमें एक सब्द है cricket खेल से सब्द है badge ball, badge ball जो कि हो सकता है कि cricket से कोई चीज हो तो यह cricket सब्दावली के अंतरगत ही आएगा badge ball इसको हाल ही में Collins dictionary में सामिल किया गया तो आने वाले exams के लिए हो सकता है पूछा जाए कि badge ball किस खेल से संबंधित सब्दावली है तो cricket से ध्यान रखेगा badge ball इसके बाद है next point है पोलो तो पोलो के अंतरगत बंकर चकर मैलेट बंडर और चुका चुका मैंने देखा है दो तिन बार यह paper में मिला हुआ है मैं उझे कई-कई तो चुका याद रखे बंकर याद रखे यह important रहेगा चुका बं जैसे कि अगर जब छोटा वला जो गेन दोता है उसको stick से मारने के लिए इस पर रखा जाता है यह जमीन के अंदर रहता और इस पर stick इस पर रखा जाता है तो यह जो टी आप देख रहे हैं इसको कहा जाता है तो टी सब्द गोल्फ से सम्मान देता है गोल्फ स्टाइमी टी कैंडी आइरन हमेशा पूछाता है आइरन आपने भी कई बार देखा हुआ आइरन सब्द किस खेलते समय थे गोल्फ से पुटिंग हो क्या बंकर इसमें भी था और बंकर इसमें भी है एक होता है लाई लाई लिंक्स और रफ आइरन और टी बस यह दो इसके संदर में याद रखना है यहीं से पूछा जाएगा और पूछा जाता है तो बेसबॉल के अंतर गत क्या देखेंगे तो बेसबॉल से तो एक बेस हो गया बैटरी बटिंग कैचर डायमंड याद रखना है इसमें अंदर डायमंड डायमंड पिनोट और पिक तो डायमंड सबसे अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और आपके पास जादा समय नहीं है और लास्ट टाइंग पर मैं आपको एक छोटा सा और भी टॉपिक दे रहा हूं और दो तिन टॉपिक और हमारे पास है जो कि आपको बताऊंगा कि क्या पढ़ना है यह जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रमुख जल संधिया जिसको जला डमरुमद्य के नाम से भी जानते हैं देखे कुछ लोग जल डमरुमद्य कहते हैं कुछ लोग जला डमरुमद्य कहते हैं तो मैं तो जला डमरुमद्य कहता हूं आप लोग उसको पता हैं क्या गए हैं तो देखे प्रमुख जल संधिया जो जल संदी होती है किसी दो सागरों को मिलाता है या फिर दो देशों को जूडता है उसको कहा जाता है जल संदी है तो इससे रिलेटेट हमेशा questions पूछे जाते हैं तो फिन्स ध्यान रखेगा इस टाइप से रिलेटेट जो questions होंगे एक्जामस में definitely देखने को मिलेंगे तो प्रसांत महासागर से जोडता है और यह जो आपका जल संदी है वह अंतराष्टी तीथी रेका के साम्रानता है किसको किसको अलग करते है किन दो देशों को तो असे और उत्री अमेरिका उत्तरि अमेरिका जो को आपको तबिशान रहेँका थैसे और उत्रे मेरिका कोhenma को और एक होता है डोबर दोनों को ध्यान से समय दीजेगा डेविस जो जोड़ता है या फिर कैसे घ्यालग करता है तो कैनडा और ग्रीन लाइंड को डेविस और साथ साथ यह सबसे चौड़ जलसंदी के रूप में पूछा जाया तो वह आपका डेविस जलसंदी ठीक है डेव कि दो सबसे जिब्रालटर जँब्रालटर जो जलसंदी है वह सागर को अटलांटिक महाथ सागर से लोता है अगर देश पूछा जाएं तो स्पेन और मुरखों को जूड़ता हैं स्पेन और मुरखों को अगर महादिफ पूछा जाए तो अफ्रिका और यूरोप estream ौअपर उट्टी माणस सागर से अलककरता है घобраз जल डगरुबत या फिर जब्रालतर जल संदी ठीक है इसके बढ़ते हैं बास जल संदी बास जो जल संदी वो ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है यह नाम याद रखेंगा एक जम भीवाई है हमेशा पूछा जाता है यह जो दोवर है आप याद रखेंगे पाक तो आपको पता है वह इसे बताने की जुड़त नहीं है पाक जल संदी भारत और सिर्लंका के बीच या फिर इसको हमें इस तरह से याद रखेंगे पाक जो स्ट्रेट है वह भंगाल की काड़ी को मना की खाड़ी से जोड़ता है यह आपको याद रखना है इसके बाद है मल करका मल करका जो है यह याद रखेगा अंडमान सागर को दच्छिंचीन सागर से अगर देश में तो इंडोनीसिया को मलीसिया के मद इस्ती थे मलक का जल संदी इसके बाद हमारा नेक्स्ट है जिब्राल्टर मुमत सागर अट्लांटिक मां सागर को अलग करता है स्पेल और अब यहां पर देखिए एक आठ डिग्री नौ डिग्री और दस डिग्री चैनल होते हैं जो कि हमेशा आपको रिपीट करता रहता है तो याद रखेगा कि आठ डिग्री जो हो माल्दी और मिनिकाय के मत नौ डिग्री जो है वो लक्षदीप और मिनिकाय के मत जबकि 10 कि मामी यादरि लक्षदीप रहा होगा है कि चोटी कर मतलब छोटा काव लिकार चोटी कार या थे सरह से अगर खाड़ी देडए तो फारस की खाड़ी को उमान 3 को अलग करता है इसके बाद हमारा नेश्ट पइंट है जो उता है आमें साप पूछा गया वाब बेखर ठेखे ध्यां रहें कि इस तरह से पूछा जाएं ऑ изменer और सागर से देखा जाय को लाल करता है तो दोनु चीज और कियेगा अगर सागर कि पूछाया वह बतेंस ट्वार आपने दिखा कंपो बिलाओं सुन्द यो त्मीटर से उनाँ यद करता है किomasi मैक्सिको की खाड़ी और अट्लांटिक महासागर मैक्सिको की खाड़ी और अट्लांटिक महासागर मैक्सिको की खाड़ी को केरिबेन सागर से लग करता है वह मैक्सिको की खाड़ी को अट्लांटिक महासागर से लग करता है उसके बाद अगर यही पूछा जाए कि इसका नाम दिए जल्डी से कमेंट करके करें कियो बाइक को आप लोग क्या कहते हैं इसके बाद इक्स्ट वन है स्वेज नहर देखें यह आपका सब जलसन देखा लेकिन यह दो हमेशा नहर के संदर में पूछाता है तो बात इसका कर गए तो यह दो ब्रहां छोड़ नहीं स साथ उत्री सागर को बाल्टिक सागर के साथ जोड़ता है यह द्यान रखना है चलिए एक बार जल्दी से रिपीट कर लेते हम लोग ताकि अच्छे से माई में सिट हो जाए शुरू करते हैं दिखें सबसे पहले हम बात करते हैं यह जो बेरिंग जलसन्दी है वह आर्क्र इंग्लीज चैनल को जोड़ता है इंग्लीज चैनल को उत्री सागर के साथ बास अस्टेलिया और तस्मानिया पाक की बात करते तो पाक आपका भारत और सिलंका क्यों क्या एसा नहीं कि पाक मतलब पाकिस्तान वाला ऐसा कंफियूस मत करिए इसके बाद आपका मलक का जो हो भूमद सागर को अट्लांटिक महास आगार से या पिर अगर देश पूछा तो स्पेन मुरग को अगर महादीव पूछ पूछ अफ्रिका और यूरोप को आठ डिकरी नौर आपको याद होई गया होगा आठ डिकरी आनिकी मामी लक्षमी चोटी क्यार में मामी से होगी या छोटी अंडमाल कार निकोबार यह तीन या जगना आठीक नौरी दस्टीव दोबंद के इंग्लिश चैनल को उत्रे सागर से विए विए पूछा जाता है कि इंग्लैंड और फ्रांस जूड़ते हैं सुरंग से रियानक हैं और फारस के खाडी के साथ उमानकी खाडी बाब अलमंडब लाग सागर को जोड़ते हैं अगर माह सागर के संदर में पूछा रहे हैं तो हिंद माह सागर को लाग सागर के सुंडा, जावा और सुमत्रा याद होगा है, युकाटन जो कि मेकसीको की खाड़ी के साहथ आपको याद रहना है, मेकसीको की खाड़ी के साहथ केरिबियन सागर, फ्लूरिडा की बात करते во थे हैं, मैकसीको की खाड़ी के साहथ इतलाization अचलांडिक महा सागर स्वेज नहर जोता है उमाज सागर को लाल सागर के साथ जब कि किल नहर जो है वो उत्री सागर को बालिटिक सागर के साथ उत्री सागर हमें वो भी देखता है जो डोवर है वो याद रखेगा इंग्लिस चार्म को उत्री सागर के साथ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मद्देकालीन भारत से जुड़े जो प्रमुख पुस्तक थी और उनके जो लेखक थे वो हम इस वीडियो में देखने वाले है जैसा कि आप सभी को बता होगा कि इससे पहले जो एक्जाम्स हुए उनमें यहां से questions पूछे जा है तो इस वीडियो के साथ एंडे तक बने रही है और इसमें जो भी बताये हैं पुस्तक को उनको अच्छे से याद रहे हैं ठीक है तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं तब तक आव वीडियो कर दिए लाइक और चैनल कर लिजे सब्सक्राइब क्योंकि यहां पर र याद रखना एक्जामस में जो डेफिनेटली आएंगे वो कौन-कौन सी है तो हम चलिए फटा-फट से यहां पर कवर करते हैं सबसे पहले अगर हम बात करें तुजुक ए बाबरी जिसकों लोग बाबर नामा के नाम से भी जानते हैं और ध्यान रखेगा कि बाबर की यह आत्मकथा थी और बाबर ने इसे किस भासा में लिखा था यह भी क्वेसंस कई बार पूछे गया है तो तुजुक ए बाबरी तुर्की भासा में लिखी गई इनकी पुस्तक है तो यहां पे मैं लिख दे रहा हूँ तुर्की में लिखा गया था ठीक है तुर्की भासा में लिखे गई इनकी पुस्तक थे तुजुक ए बाबरी अब यहाँ पे आता है second point हुमायू नामा हुमायू नामा को गुलबदन बेगम ने लिखा था ये भी अपने आप में important question है कई बार exam समें पूछा गया है हुमायू नामा के रचनाकार कौन थे तो गुलबदन बेगम यह याद रखेंगे ठीक है अकबर नामा जो की अबुल फजल के द्वारा लिखे गई है अकबर नामा किस के द्वारा अबुल पजल के द्वारा लिखे गई पुस्तक है next point पे आते हैं next point हमारा है मुन्तक मुन्तक hazardul तवारिक याद रखे इतना ही important है तवारिक बदायूनी के दोरा लिखेगी पुस्तक है तबकात ए अकबरी को किस ने लिखा है तबकात ए अकबरी को निजामुदीन अहमद ने लिखा है एक चीज़ मैं आपको बदा दूँगे अगर इनके अलावा भी कुछ छूट जाता है तो आप लोग जरूर नीचे कमेंट कर दीजेगा मैं पिन कर दूँगा ताकि सभी लोगों को help हो जाए और अगर इसके next वीडियो का भी लाएंगे तो वहाँ पे मैं इसको include कर जको ठीक है लेकिन मैंने पूरी कोसिस किए जो important है वो मैं अपने साफ्थ लेकर क्या हूँ लेकिन अगर छुड़ जाता है तो आप इसको mention कर देना अगला हमारा बनता है मासीर रहीमी ये किसके तो लिके गई है तो अब्दुल बाकी ने लिखाया अब्दुल बाकी ने लिखाया कभी पूछा नहीं गया लेकिन मैंने यहाँ पर include कर दिया क्योंकि हो सके पूछा जा सके मासीर रहीमी किस ने लिखाया अब्दुल बाकी ने लिखाया अगला है कि तारीक ए हकी की अब्दुल हक देहलवी ने लिखाया अपने इसको सुनाओगा कई बार तो हो सकता है जब नाम देखने को मिलता है तुसे उनके जुड़े हुए चीजों को पूछा जा सकता है तो तारीक ए हकी की अब्दुल हक देहलवी ने लिखाया ठीक है तारीक ए फरिस्था मुहमद कासीम मुहम्मद कासिम जिसको हिंदू साह के नाम से भी जाना जाता था मुहम्मद कासिम ये important रहेगा तुजुक ए जहांगिरी तुजुक ए जहांगिरी खुद एक आत्म कताती जहांगिर के ठीक है तो जहांगिर ने इसको लिखा था तुजुक ए जहांगिरी जबकि बाबर का बाबर नामा या फिर इसकों लोग तुझुक ए बाबरी के नाम से जानते हैं ठीक है? साथी साथ अगला जो प्रश्ण है वो है पादसाह नामा बहुत इंपोर्टेंट बहुत ही चर्चम रहने वाला हमेशा पूछा जाता रहता है तो पादसाह नामा अब्दूल हमीद लहोरी के साथ साथ एक और थें जोकि मुहम्मद अमिन का कजवीनी लिखिया और ठीक है? कजवीनी कहें कजवानी कहें कजवीनी लिखता है तो पादसाह नामा के दूनों नाम याद रखिये ज्यादा तर आपका popular तो यही है अब्दुल हमीद लौहरी क्योंकि बाद में जो चीज छूटा था उसको पूरा क्या था कजवीनी ने तो इसलिए यहाँ पे इनका भी नाम आता है ठीक है पादसा नामा अब्दुल हमीद लौहरी और साथ साथ मुहम्मद अमीन काजवीनी राइट फेंस यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें जो सबसे महतिपूर्ण आपको याद रखना है उपर के दो याद रखे साथ में यहाँ पे आपका एक आता है अकबर नामा याद रखना है अकबरी वाला याद रखना है और यहाँ के दो यह important रहेगा इसके अलावा बाकि सब याद रखे लेकिन यह most priority हम लोग देंगे इसको याद रखने के अब आते हैं आगे जिसमें देखेंगे साजहा नामा साजहा नामा इनायत खाने लिखा है साजहा नामा को किसने लिखा है इनायत खाने लिखा है यह महतपूल रहेगा एकजाम्स के लिए एकदम फीवी है इनायत का ठीक है साजहा नामा को इनायत खाने लिखा है अगला बनता है आलमगिरी जैसे की रुकाते आलमगिरी रुकाते आलमगिरी को लिखा है औरंग जेब ने ठीक है औरंग जेब ध्यान रखेगा औरंग जेब नहीं लिखा है रुकाते आलमगिरी इसके बाद नेक्स्ट पॉइं किस ने निखा है? नुस्का ए दिल कुसा को भीमसेन कायस्त भीमसेन याद रख लिए काम चल ज़ागा कायस्त थोड़ा सा तेढ़ा वज लग रहा हुग आपको तो भीमसेन याद रखे काम चल ज़ेगा इसके बाद है आलमगीर नामा उपर में देखा था मने रुकाते आलमगीरी, नीचे है आलमगीर नामा, इसको मिर्जा मुहम्मद कासीम ने लिखा है, मिर्जा मुहम्मद कासीम ने लिखा है, ठीक है, मिर्जा मुहम्मद कासीम ने आलमगीर नामा, नेक्स्ट है, मासीर ए आलमगीरी, उपर में रुकाते आ आपको द्ध्यान रंखेगा फद्वा एय आलमगिरी oug डिखा गया है सेख निजामुदिन अाहमद के दौरा सेख निजामुदिन अाहमद के द्वरा क्रफ देखे उपर में कहता रुकात एय आलमगिरी और जेव ने लिखाया, मासीर ए आलमगिरी को साकी मुस्तेद खाल लिखाया, फत्वा ए आलमगिरी ये इंपोर्टेंट रहेगा इसको और इसको याद रखिया, ठीक है, फत्वा ए आलमगिरी को सेख निजामुदिन अहमद ने लिखाया, नेक्स्ट रहता है, ता फतुआत एतल फिरोजशाय को देखें कभी कभी क्या होता आक कि आपको पूछा जाएगा कि निमलखीत में से कौन सी आत्म कथा नहीं है तो आत्म कथा हमने क्या देखा था तूजग ए बाबरी बाबर्न की आत्म कथा थी इसके बाद हमने यहाँ पे तुजुक ए जहांगीरी, जहांगीरी के आत्मकता थी, इसके बाद हम यहाँ पे देख रहे हैं फिरोध साही, जो की फिरोध सा तुगलग की आत्मकता थी, तो यह तीनों अपने आप में important हो जाता है, अगर questions पूछ ले, कि निमलीखित में से कौ ने लिखा है, नूर सिपहर को अमीर खुसरो ने लिखा है, तुगलक नामा, तुगलक नामा को अमीर खुसरो नहीं लिखा है, नूर सिपहर, तुगलक नामा, अमीर खुसरो के द्वारा लिखा गया है, रहला को आपको पता ही है, यह अपने आप में important फुस्तक है, मुरक् जातरी इबने बटूटा, कमेंट करके बताईए कि ये किस के दरबार में आया होगा था, बहुत ही सिंपल सा क्वेशन या, कमेंट करके जरूर बताएगा, और जिस सासक के दरबार में आथा, उससे जूड़ी दो-तिन पॉइंट आप अपने मन से जरूर लिखेंगे, ठीक है दर्बार में रहता था या फिर किसके साथ भायाता हुआ था ये आप नीचे कमेंट करके बताएंगे तो उमीद है दोस्तों कि आज का ये छोटा सा वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए दोस्तों के साथ सेयर करिए आप स्किन सॉट यहां पर ले सकते क्योंकि कमेंट आ रहे थे कि स्किन सॉट लेने के लिए टाइम नहीं देते और साथे साथ मैं आपको बता दू कि एक कमेंट काफी दिन से चल रहा है जो कि समनांतर सरकार पर वीडियो बनाने की बात कर रहे हैं तो देखे मैं उस पर काम कर रहा हूँ, सवनांतर सरकार की जो वीडियो है, वो मैं बहुत दूल प्रवाइड करा दूँगा, उससे जुड़ी हो जो भी महत्पून पॉइंट होगी, वह एक छोटे से वीडियो में आपको समझा दूँगा, ताकि आप एक्जांस में उससे भ रही होगी, हेलफुल रही होगी, वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक और सेर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ सेर करिए, चैनल पर पहली बार आए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन मिल आइकन को और सेर करिए, हम मिलते हैं आपके साथ इसी वरकार के किसी और वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक के साथ, थैंक्स और वाचिंग, कीप वाचिंग, कीप लार्निंग, हाव अगुड देम